Hello friends, welcome back to PiStudy Circle. My name is Tabassum और आज की वीडियो का थंबनेल देखकर आप लोग समझ ही होंगे कि हम क्या डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ, इस वीडियो में मैं 12th NIOS वाले बच्चों को, अ, you know Painting का Chapter- 8 डिस्कस करने वाली हूँ आप लोगों के साथ। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जिनके exam में आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। तो, अ, हमने पूरा syllabus ये शुरू किया था। इससे पिछले जितने भी चैप्टर्स हैं, मतलब Chapter- 1 से लेकर Chapter- 7 तक, वो मैं इसी तरीके से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, सारे के सारे notes डिस्कस कर चुकी हूँ। सो उन सभी videos के लिए एक बार आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लें ताकि आपको उन सभी videos का लिंक मिल जाए। साथ ही गाइस, अगर आपको ये नहीं पता है कि Painting का पेपर कैसा आएगा तो वो वीडियो भी मैंने अपलोड की थी, उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि पेपर आपका आएगा कैसा, मार्किंग स्कीम क्या है, syllabus क्या है। और गाइज़, अगर आपके TMA और Practical तैयार नहीं है तो TMA और Practical, चाहे वो Painting हो या फिर आपका कोई सा भी सब्जेक्ट हो, हिंदी या इंग्लिश मीडियम कोई सा भी, तो TMA और Practical, अ, की भी हमने लगभग सभी सब्जेक्ट्स की वीडियो आपके लिए अपलोड कर दी हैं। Hand Written है, TMA भी आपके, Practical भी बहुत अच्छे तरीके से एक्सपर्ट टीचर्स के थ्रू हम सॉल्व करवा के आपके लिए लाते हैं। तो, अ, एक बार ज़रूर देखिएगा ताकि आपके TMA और Practical भी घर बैठे कंप्लीट हो जाएं। तो वो videos के लिंक, पूरी पूरी प्लेलिस्ट के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी ताकि आपके TMA और Practical सभी तैयार हो जाएं अच्छे तरीके से। चलिए गाइस, शुरू कर लेते हैं Chapter- 8। लेकिन Chapter- 1 से लेकर 7 तक डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स देख लेना, उसमें आपको सीरियल वाइज सभी चैप्टर्स के लिंक मिल जाएंगे। अब बात करें इस चैप्टर की, Chapter- 8 की, तो रा-, राजस्थानी हम लोगों का चित्रकला है ये। सो गाइस, जैसा कि उसको इग्नोर करिए जो अभी आपने देखा। तो चैप्टर का नाम है राजस्थानी चित्रकला। सारांश एक बार दिखा देती हूँ आपको। देखिए, प्राचीन समय में राजस्थान प्रदेश का राजवाड़ा, रायथान, राजपूताना तथा फिर राजस्थान नामों से संबोधित इसको किया जाता था। ठीक है, राजस्थान को इन सभी नामों से पुकारा जाता था पुराने टाइम में। राजस्थानी चित्रकला का इतिहास कब से शुरू हुआ? 16वीं से 19वीं शताब्दी तक फैला हुआ है। राजस्थानी लघु चित्रों का विकास जैन पुस्तक शैली से हुआ। कहाँ से हुआ? जैन पुस्तक शैली से हुआ। इसका क्षेत्र राजस्थान, बुंदेलखंड, पंजाब और गढ़वाल था। राजस्थानी शैली की मुख्य चार शाखाएं थी। राजस्थानी शैली में हजारों भित्ति और लघु चित्र बनाए गए हैं। ये चित्र धार्मिक, साहित्यिक, श्रृंगारिक ग्रंथों, दैनिक र-, जीवन, राग रागनियों और प्रेम कथाओं, इन सभी पर बनाए गए और इन चित्रों में खनिज तथा वानस्पतिक रंगों का इस्तेमाल किया गया है। अनुपात तथा सौंदर्य के प्रतिमान मानदंड जिनको कहते हैं वो प्राचीन भारतीय संस्कृत ग्रंथों के अनुसार हैं। तो ये तो हुआ एक राजस्थानी चित्रकला का एक छोटा सा इंट्रो। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि कौन-कौन सी पेंटिंग्स के बारे में बात की गई है। ठीक है, इन चैप्टर्स के अंदर कौन सी पेंटिंग्स के बारे में बात की गई है। देखिए, स्टार्टिंग के जो आपके चैप्टर्स हैं उनमें ज़्यादातर आपकी गाइस मूर्तियाँ थीं शुरू के चैप्टर्स में, तो मूर्तियों के बारे में है। अभी हम लोग जैसे जैसे आगे चैप्टर में बढ़ रहे हैं तो मूर्तियों से थोड़ा आगे बढ़ रहे हैं और अभी हम लोग पेंटिंग्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो ये जो है आपकी इस चैप्टर के अंदर आपको पेंटिंग्स जानने को मिलेंगी, सारी की सारी मूर्तियाँ, अ, नहीं जानने को मिलेंगी, पेंटिंग्स के बारे में बात होगी, जैसे कि आपका सब्जेक्ट ही Painting है। सो गाइस, पहला क्वेश्चन है आपका कि राजस्थानी जो लघु चित्र हैं उनकी खासियत बताइए, विशेषताएं बताइए। ठीक है, देखिए, अगर आपको pdf चाहिए इस पूरी वीडियो का तो पहले इस पूरे चैप्टर को समझिए, और अगर आपको pdf चाहिए तो pdf के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर you know ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम के थ्रू आपको ये सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के pdf भी मिल जाएंगे। इसके अलावा जो आपके हम you know अलग अलग सब्जेक्ट कराते हैं, लाइक आपका geography, painting, history, data entry, data entry तो खैर हाँ डाटा एंट्री, ये सारे जो आपके सब्जेक्ट्स हैं ये हम कवर कराते हैं। हिंदी, इंग्लिश और geography, history, political science, painting, ये सारे सब्जेक्ट आपके हम लोग कवर कराते हैं। तो इनके लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, और लेक्चर्स अटेंड कर रहे हैं तो चैनल पर जाइए, चेक करिए, आपके लेक्चर्स भी चल रहे हैं, आपका पूरा syllabus चल रहा है। तो राजस्थान की अनेक शैलियों में बने you know लघु चित्रों में आकृति की बनावट, भवन, प्रकृति, रंग आदि में परिवर्तन देखने को मिलता है, बदलाव देखने को मिलता है। ये जो बदलाव है स्थानीय परंपरा, लोक कला के अभाव, राजाओं, आश्रयदाताओं, चित्रकार की रुचि और अन्य शैलियों के प्रभाव के कारण हुआ। अधिकतर एक चश्म यानी फे, साइड फेस इस चेहरे बनाए गए हैं। डेढ़ तथा सवा चश्मे चेहरे भी बनाए गए हैं। स्त्री पुरुष की आकृतियाँ स्वस्थ भरी, देहयष्टि कोमल तथा भावपूर्ण हैं। स्त्रियों के विशाल नेत्र हैं, मतलब बड़ी बड़ी आंखें हैं, लंबे खुले बाल हैं, वेणी, ये सब दिखाई गई हैं। ठीक है, रेखाएं लयपूर्ण, अटूट और आवश्यकता के हिसाब से हैं और हल्के तथा चटकीले रंगों का इस्तेमाल <clears throat> किया गया है। अब देखिए, ये तो होगी स्त्रियों की बात। <clears throat> राजस्थानी लघु चित्र के अंदर जो स्त्रियों के बारे में बात है वो इस पहले पैराग्राफ के अंदर है। दूसरे में गाइस हमारा पुरुषों के बारे में कि राजस्थानी जो चित्र हैं उनमें पुरुष किस तरीके से दिखाए गए हैं। इजी लैंग्वेज में समझाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि आप जस्ट वीडियो को सुने, कुछ ज़्यादा नोट डाउन करने की ज़रूरत ना पड़े। और उसके बाद आप pdf डाउनलोड करने टेलीग्राम से जाकर, तो pdf फिर आप एग्जाम टाइम में देखेंगे तो आपको कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं होगी, जस्ट आप वीडियो सुनेंगे, उसके बाद जो है pdf पढ़ेंगे तो आपको ध्यान रह जाएगा। तो पुरुषों की बात करें, उनको पगड़ी, पटका, साफा, टोपी, धोती, जामा, अंगरखा, पायजामा और स्त्रियों को लहंगा, छोटी या पूरे बाह की ब्लाउज, दुपट्टा या पारदर्शक ओढ़नी पहने हुए, ये सारी चीज़ें करके दिखाया हुआ है। उनकी वेशभूषा इस तरीके से है। आभूषण का इस्तेमाल स्त्री पुरुष दोनों के द्वारा हुआ है। किलों, भवनों, खिड़कियों, झरोखों, बालकनियों, इन सभी की बनावट राजस्थानी वास्तुकला के अनुसार है, लेकिन कहीं कहीं मुगल भवनों का प्रभाव भी है। हाशिए साधे, बैल बूटों से युक्त या सुनहरे हैं। प्रकृति चित्रण में साफ आसमान, काले घुमड़ते बादल, पशु पक्षी, जलाशय, पुष्पलताओं को दिखाकर स्वाभाविकता यानी एकदम नेचुरल चीज you know दिखाई गई है, नेचुरलिज्म। दूसरा गाइस हम लोग का जो क्वेश्चन है ये है राजस्थानी लघु चित्रों की विशेषताएं हैं। दूसरा मैं आपको अभी क्वेश्चन दिखा देती हूँ। सो गाइस आप लोगों का जो दूसरा क्वेश्चन है वो है राजस्थानी चित्रकला को संक्षेप में समझाइए। चित्रकला को संक्षेप में समझाना है। तो राजस्थानी कला का इतिहास सोलहवीं शताब्दी से उन्नीसवीं शताब्दी तक फैला हुआ है, ऊपर भी मैंने आपको बताया। इस शैली का विकास जैन पुस्तक शैली से हुआ है। ये शैली जो है गुजरात, बुंदेलखंड और फिर राजपूतानों की रियासतों रियासतों और पंजाब एवं कश्मीर आदि में पुष्पित और पल्लवित हुई, मतलब फली फूली, ठीक है। सत्रहवीं शताब्दी में राजस्थान शैली में अधिक चित्र बने। कलाकार साधारण जनता के आंगन से लेकर राज दरबार तक फैले हुए थे।
समाज में हिंदू मुस्लिम संस्कृति का मेल हो गया था, अतः मुसलमान मुस्लिम पहनावा, दरबारी अवध कायदे, मुस्लिम और ईरानी रंगों की पसंद और प्रचलित मुगल चित्रों जिनमें मिनिएचर Painting, सो इन सभी की शैली का प्रभाव राजस्थानी चित्रों पर भी हुआ। राजस्थानी शैली की मुख्य चार शाखाएं थीं। कौन कौन सी? राजस्थानी शैली राजस्थान क्षेत्र, बुंदेल शैली जो कि बुंदेलखंड क्षेत्र, पहाड़ी शैली जो कि पंजाब और गढ़वाल, और सिख शैली। तो ये शैली थी, चार शैली थी। जयपुर, मेवाड़, नाथद्वारा, उदयपुर, जोधपुर, बीकानेर, कोटा बूंदी, नागौर, किशनगढ़, अलवर, शेखावाटी आदि राजस्थानी चित्रकला के सब प्रमुख केंद्र थे। सो गाइस, ये हमने राजस्थानी चित्रकला का बारे में डिस्कशन किया है। दो क्वेश्चंस आपके हो गए हैं, अच्छे से इनको तैयार करिए। pdf के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, टेलीग्राम के थ्रू आपको pdf भी मिल जाएगी। तीसरे क्वेश्चन की ओर अभी हम लोग पढ़ लेते हैं। सो गाइस, हम लोग का जो तीसरा क्वेश्चन है वो यह है मेरू रागनी, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट आप लोग का क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट कह सकते हैं। तो मेरू मेरू रागिनी जो है, जो कि मेवाड़ उदयपुर शैली, तो इसके बारे में विवरण देना है। चित्र सहित मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाली हूँ। चित्र देखकर जब आप क्वेश्चंस पढ़ते हैं तो वो और ज़्यादा ईजी तरीके से ध्यान में रह जाते हैं, ठीक है। लेकिन आपको थ्योरी के पेपर में चित्र बनाने को गाइज नहीं आएंगे, चित्र आपको प्रैक्टिकल में बनाने के लिए आते हैं। तो प्रैक्टिकल ये नहीं है, ये आपको थ्योरी की तैयारी करा रही हूँ। बाकी जो प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल फाइल आपकी अपलोडेड है चैनल पर, तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बहुत अच्छे तरीके से Hand Written Practical हम आपके लिए लेकर के आए हैं। Hindi medium plus English medium दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए प्रैक्टिकल फाइल अपलोडेड कर दी है, तो उसका लिंक नीचे देख लेना एक बार, ज़रूर आपकी हेल्प होगी। हेल्प क्या होगी, घर बैठे पूरी तैयारी हो जाएगी, प्रैक्टिकल बढ़िया तरीके से आपका तैयार हो जाएगा। तो देखिए, मेरू रागनी जो है, शीर्षक है मेरू रागनी, श्री राग की रागनी लघु चित्र। चित्रण काल है लगभग 1650 ईस्वी। सामग्री यानी किस किस चीज़ से बनी है, तो हाथ से बना कागज़, जल रंग यानी वाटर जो कलर कलर होते हैं या ब्रश, ये सारी चीज़ें इसमें लगी हैं। माध्यम है टेम्परा। आकार है लगभग छः से छः यू नो छः गुणा आठ। विषय वस्तु है ढोला मारू की कथा। चित्रकार है साहिब दीन। देखिए इसमें चित्रकार अज्ञात नहीं है, जो <laughs> मूर्तियाँ होती थी उनमें पता नहीं होता था कि किसने बनाई है, लेकिन यहाँ पर इस शताब्दी तक आते आते चित्रकारों का पता था, उनका जिक्र है। तो साहिब दीन ने ये बनाई है मेरू रागनी। संग्रह है राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, ठीक है। अब देखिए पहले चित्र देख लो इसका, ताकि आप जब थ्योरी पढ़ो उसके बारे में तो अच्छे तरीके से आपको ध्यान रहे। ये रहा मेरू रागनी, राजस्थानी फीलिंग सी आती है इसको देखकर। एक तरफ ऊंट है जो कुछ खिला रही है उसको, दूसरी तरफ कुछ आ, मतलब दो तरीके से दो भागों में विभाजित है। पहला भाग इतना है जिसमें ऊंट को कुछ खिला रही हैं, और दूसरे में जो है ये ऊपर किसी कोई यू नो जेंट्स के साथ है, और चारों तरफ यू नो इस तरीके से पौधे हैं, पेड़ हैं। तो इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे इस तरीके से। तो ये जो चित्र है, इस ये जो है प्रेम कथा पर बनाए गए चित्रों में से एक लघु चित्र आप देख सकते हैं। शायद दो कपल बैठे हैं, मतलब एक कपल बैठे हैं ऊपर, एक या दो जो भी हैं, <laughs> मतलब दो लोग बैठे हुए हैं जिनको ऐसे कपल कह सकते हैं। तो प्रेम कथा पर ये बनाए गए चित्र हैं। चित्र को दो भागों में विभाजित किया गया है, जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया भी है, दो भागों में चित्र विभाजित है। ये रहा <clears throat> ऊपर एक तंबू के नीचे ढोला तथा मारू को लाल कालीन पर बैठे हुए दिखाया गया है। मतलब इन दोनों का नाम क्या है, ढोला और मारू लाल कालीन पर बैठे हुए हैं, क्योंकि ये चित्र थोड़ा ब्लैक एंड वाइट है, जब आप इसको रंगीन देखेंगे तो ये लाल कालीन पर दोनों बैठे हुए हैं, ठीक है।
और दोनों आमने सामने हैं, पीछे लगे कनात का रंग लाल है, ऊपर का ढका हुआ भाग पीला है तथा नीली रेखाओं से बनाया गया है। ये कलर्स इसमें बताए गए हैं, अगर आपके पास बुक हो और कलर फुल बुक हो उसमें तो आप देखना एक बार इस चित्र को। दोनों ओर दो हरे भरे वृक्ष हैं, ढोला को अंगरखा, पायजामा और पगड़ी। ढोला कौन है इसमें? मतलब पुरुष है, ठीक है, ढोला इसमें पुरुष है, मतलब जो जो भी है, ठीक है। तो उन्होंने क्या पहना रख, पहन रखा है? देखिए ढोला ने अंग रखा, पायजामा और पगड़ी जिसमें कलंगी लगी हुई है वो पहने हुए दिखाया गया है। ढोला तलवार, ढाल तथा कटार ये सब चीज़ लिए हुए है। पुराने ज़माने में लोग ये लेकर घूमते थे डेली यूज़ में भी। ज़मीन पर बाईं ओर सुरा यानी मदिर पात्र तथा दाईं ओर पीकदान रखा हुआ है, मतलब इनका यहाँ पर अपना खान पान चल रहा है। और इस पीकदान का रंग सुनहरा है, ये लोग पान वान खा रहे हैं और थूक भी रहे हैं उसमें। मारू जो है, अब मारू जो है बहन यहाँ पर वो <laughs> वो क्या है, मारू यहाँ पर मतलब लेडीज़ हैं जो स्त्री हैं उसमें साथ बैठे हुए हैं, चलो अच्छी बात है। तो मारू जो है आसमानी रंग की चोली पहने हुए हैं, पीले रंग के लहंगे, अब कलरफुल हो तो देख लेना अभी उसमें। और लहंगा है बैंगनी सुनहरे किनारे वाली रंग की ओढ़नी पहने हुए है। चित्र के निचले भाग में मारू को ऊँट को प्यार करने या उसे कुछ कहने की मुद्रा में दिखाया गया है। देखिए ऊपर तो ये दोनों कपल बैठे हुए हैं, नीचे जो है खालू खाली जो है मारू बहन है, तो मारू बहन ऊँट को प्यार से कुछ खिला रही हैं या कुछ कह रही हैं, जो भी हैं, मतलब ये चीज़ दिखाई गई है इस चित्र में। पृष्ठभूमि में you know गाढ़ा हरा घास का मैदान है जिस पर ऊँट बैठा हुआ है और जिसका रंग सफ़ेद है। दाहिनी ओर एक केले का छोटा सा पेड़ है और पीछे मैदान में कहीं कहीं सफ़ेद लाल फूल खिले हुए हैं और आगे की जो भूमि है वो मटमैली है, घास और फूल से भरी हुई है। तो ये ढोला मारू के बारे में है। चित्र देखकर आप बना बना के लिख दोगे ना, शॉर्ट क्वेश्चन आता है तो थोड़ा कम में लिख देना, लॉन्ग क्वेश्चन आता है वैसे ज़्यादातर इसमें से तो आप डिटेल में लिख देना कि ढोला मारू में क्या हो रहा है। दो चित्रों में बटा हुआ है, ऊपर वाले चित्र में ये दोनों बैठे हुए हैं, कुछ खिला रहे हैं, जलपान कर रहे हैं और नीचे मारू बहन जो है वो कुछ कह रही हैं, पीछे ऊँट से उसको कुछ खिला रही हैं, उसके कुछ कान में कह रही हैं। क्वेश्चन नंबर <coughs> फोर की ओर अभी हम लोग बढ़ लेते हैं। वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करके चलें, चैनल को कर लें फटाफट से सब्सक्राइब, ताकि आपको NIOS बोर्ड से लेकर रिलेटेड जो भी लेटेस्ट अपडेट्स होती है वो भी मिलती रहे। साथ ही साथ आपका syllabus भी होता रहे, ना केवल Painting का, जो आपके अलग अलग सब्जेक्ट्स होते हैं सभी का syllabus हम अपने चैनल पर कंप्लीट करा रहे हैं। तो लाइक कर दे, अच्छी लग रही है वीडियो तो, और सब्सक्राइब कर लें चैनल को, और कमेंट भी कर दिया करो यार, कंजूसी मत किया करो। क्वेश्चन नंबर फोर है, राधा और कृष्ण एक दूसरे को पान देते हुए, ये भी एक चित्र है इस क्वेश्चन इसके अंदर, तो इसके बारे में बताना है। शीर्षक है राधा और कृष्ण एक दूसरे को पान देते हुए। चित्रण काल है 1735 से 50 के बीच में। माध्यम है टेम्परा, सामग्री है हाथ से बना कागज़, वाटर कलर है और ब्रश। आकार बयालीस सेंटीमीटर से 25 सेंटीमीटर। विषय वस्तु पान गोष्ठी यानी पान की महफिल चल रही है, राधा कृष्ण पान खा रहे हैं। चित्रकार निहाल चंद्र ने इसको बनाया है और अभी ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में है। ठीक है, तो देखिए ये रहे, ये अभी चित्र जहाँ से मुझे अवेलेबल हो पाया वो ऐसा ही था उस बुक में। तो ये राधा कृष्ण है एक दूसरे को पान खिला रहे हैं, चारों तरफ कुछ खड़ी भी हुई हैं, राधा और कृष्ण एक दूसरे को पान देते हुए, ये यही अवेलेबल हो पाया है, आप देख सकते हैं।
तो पढ़ेंगे इसके बारे में। इस चित्र में राधा और कृष्ण एक दूसरे को पान दे रहे हैं, खिला रहे हैं। राधा और कृष्ण एक चौकोर पलंग पर बैठे हुए हैं। पलंग देख लेते हैं, ये रहा, देखिए पलंग तो वैसे दिख रहा है, इस पर बैठे हुए हैं। ये एक तरीके से एक पलंग है और ये हमारे राधा और कृष्ण हैं जो कि एक दूसरे को पान खिला रहे हैं। ठीक है, पलंग पर सफ़ेद चादर बिछी हुई है। पलंग के पास एक दासी बैठी हुई है जिसके हाथ में पान में भी पान है। पलंग के पास में दासी बैठी हुई है। दासी कहाँ है? ये रही बहन। ठीक है, तो इतना ये यहाँ पर इतना क्लियर नहीं दिख रहा था, मैंने जिस बुक में से ये फ़ोटो लिया था तो वहाँ फिर भी दिख रहा था इतना। तो उसके पास एक पानदान रखा हुआ है, बाईं ओर चार तथा दाहिनी ओर दो दासियाँ खड़ी हैं। देखिए आप ये भी देख सकते हैं, बाईं ओर चार, बाईं कहाँ है हमारा, ये रहा, तो बाईं ओर चार दासियाँ हैं और दाईं ओर दो दासियाँ हैं और ये राधा कृष्ण बैठे हुए हैं। तो ऐसा नहीं अकेले अकेले खा रहे हैं, दासियों का भी खास ख्याल रख रहे हैं लोग। आगे है हम लोग का, कहाँ गया भाई, हाँ, इन्हें हम गोपियाँ भी कह सकते हैं, दासियाँ भी कह सकते हैं। नीचे घड़े और कुछ बर्तन रखे हुए हैं और सामने एक दासी अधलेटी मुद्रा में है। वह एक व्यक्ति बांसुरी, एक व्यक्ति बांसुरी भी बजा रहा है, दूसरा व्यक्ति पतली छड़ी लिए हुए बैठा है। देखिए ये रहे यहाँ पर व्यक्ति भी हैं। ये एक दासी है जो आधी लेटी हुई है और एक जो है आदमी बांसुरी बजा रहा है, ये रहा वो, तो आप देख सकते हैं। पान के साथ मतलब पूरी महफिल जमा रखी है उन्होंने, सही है। ठीक है। <clears throat> दूसरा इंसान छड़ी लिए बैठा हुआ है। इसकी जो वेशभूषा है वो गाय चराने वाले चरवाहे की तरह है और इन्हें हम गोप कह सकते हैं, है ना। चरवाहे के निकट एक व्यक्ति हाथ जोड़े खड़ा है। चित्र में काल्पनिक भाव दिया गया है, बिल्कुल इमेजिनेशन बेस्ड चित्र है। कृष्ण का रंग सांवला है और राधा गोरी है, वो तो मतलब पुराने समय से यही हमें दिखाया और बताया गया है। किशनगढ़ की परंपरागत शैली में मुख, आँख, नाक तथा देह ये वेशभूषा दिखाई गई है और राधा के जो बाल हैं वो लंबे हैं और खुले हुए हैं। कृष्ण के सिर पर राजशाही पगड़ी है, माला का रंग सफ़ेद है, राधा की सिर ओढ़नी से ढका हुआ है। ये एक अनुपम कलाकृति है। पृष्ठभूमि में आसमान सफ़ेद रंग के भवन, मीनार और नगर की चार दीवारी ये सब दिखाई गए हैं। पीछे घना जंगल है और बीच में बड़ा सा एक जलाशय है जिसको झील बोलते हैं, जिसमें कमल खिले हुए हैं। ठीक है, आगे है कि ऊंची नीची तथा फूलों से भरी हुई चित्र है और चित्र में लगभग सभी रंगों का इस्तेमाल है और प्रकृति चित्रण बहुत सुंदर है जो किशनगढ़ के लघु चित्रों की विशेषता है। देखिए आप बहुत ज़्यादा इसको डिटेल में ध्यान नहीं रखें, ये जब चित्र को ध्यान में रखते हुए लिखते चले जाएं, आगे पीछे कोई चीज़ हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो मगर इस तरीके से लिखेंगे आपको नंबर ज़रूर मिलेंगे। तो बहुत ज़्यादा डिटेल में इनको रट्टा नहीं मारना, चित्रों को देखिए, समझिए और फिर आप बना बना कर लिख दीजिए। Painting ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा टफ आपका सब्जेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फाइव मैं आपको दिखा देती हूँ। तो चित्रकूट में राम भरत चित्रकला, चित्रकूट में राम भरत, इसके बारे में आपको बताना है। शीर्षक तो यही है कि भी चित्रकूट में राम भरत का मिलाप, ठीक है, रामायण के प्रसंग से you know inspire होकर ये बनाया गया है। समय है सत्रह से सत्रह सौ चालीस ईस्वी, माध्यम है टेम्परा, सामग्री हाथ से बना कागज़ और वाटर कलर और ब्रश, चित्रकार गुमान है, जिनका नाम गुमान है, गुमनाम नहीं है, गुमान। संग्रह राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली। तो ये देखिए, ये रहा, ये जो है चित्रकूट में राम भरत मिलाप, तो ऐसे ही थोड़ा सा ये दिख रहा है और राम भरत मिलाप है, इस चित्र में थोड़ा सा रोशनी ज़्यादा पड़ गई। चित्रकूट में कुटी के सामने और भरत के मिलन का बहुत ही मार्मिक दृश्य है। कुटी के पीछे ऊंचा सा पहाड़ है और हरे भरे घने वृक्ष हैं, केले के कुछ छोटे छोटे पेड़ हैं, सामने बाईं ओर घने वृक्षों की कतार है। कुटी के समान बड़ा सा मैदान जहाँ राम और भरत क्या कर रहे हैं, गले मिल रहे हैं। मैदान में चारों ओर स्त्री पुरुष जो है यानी आश्रमवासी तथा ऋषि मुनि हैं, वो बहुत ही मतलब खुशी का माहौल बना हुआ है। जब राम और you know Ram और भरत आपस में मिल रहे हैं तो लोग बहुत ही खुश हैं, लोग भी हैं यहाँ पर। आ, सामने जलाशय में कमल पुष्प पत्ते, मैदान का रंग मटमैला है। राम सांवले और भरत गोरे हैं। देखिए जो कृष्ण है उनको भी सांवले बताया गया था और राम को भी। दोनों ने धोती पहनी हुई है, ऋषि मुनि लाल रंग की धोती पहने हुए हैं। स्त्रियां जो हैं स्वच्छ और सफ़ेद रंग की साड़ी में दिखाई दे रही हैं, जो सौम्यता और पवित्रता का प्रतीक है। प्रकृति चित्र बहुत अच्छा है, वृक्षों का रंग जो है वो गहरा और हरा दिखाया गया है और चित्र भावपूर्ण है। ये जो चित्र है रामा रामायण की कथा पर आधारित है। तो ये रहा राम भरत का चित्र, चित्रकूट में राम भरत, ठीक है, इसके बारे में आप अच्छे से ध्यान रखेंगे। अब है गाइस अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है कि बनी ठनी किशनगढ़ शैली के बारे में बताना है। शीर्षक क्या नाम है इसका, बनी ठनी। जैसे कि राजस्थानी फीलिंग आ रही है हमें सुनने से ही, कौन कौन बच्चा राजस्थान से देख रहा है प्लीज़ कमेंट करके बताएं, उसके बारे में थोड़ा सा मुझे लिख करके बताएं कि आप क्या जानते हो इसके बारे में। इसके अलावा चित्रण काल लगभग सत्रह सौ पचास ईस्वी, माध्यम है टेम्परा, सामग्री है हाथ से बना कागज़, वाटर कलर और ब्रश, और आकार है उन्नीस सेंटीमीटर से पच्चीस सेंटीमीटर। विषय वस्तु है राधा की सुंदरता के प्रतीक रूप में सुंदरी बनी ठनी का चित्र, चित्रकार निहाल चंद्र है इसके, और संग्रह राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली। तो देखिए ये रहा बनी ठनी, मतलब खूबसूरत खूबसूरत एक तरीके से हम बोल सकते हैं। बनी ठनी किशनगढ़ शैली में बनाया गया है। तो आप देख सकते हैं मतलब अपना बड़ी बड़ी आंखें हैं, घूंघट करके खड़ी हुई हैं, राधा है शायद ये, और एकदम ऐसे देख रही हैं, और कानों में भी इन्होंने झुमके टाइप कुछ पहने हुए हैं, ठीक है। चलिए गाइस इनके बारे में हम लोग पढ़ते हैं। अब थोड़ा सा ही हम लोग का चैप्टर रह गया है। किशनगढ़ यानी राजस्थान की अनेक सुंदर कलाकृतियों में ये जो बनी ठनी है वो अपना ही विशिष्ट महत्व रखती है। यहाँ के चित्रों में पुरुष और स्त्रियों की आकृतियाँ राजस्थान की सभी शैलियों से अलग हैं। इस शैली के चित्रों में दोनों की आकृतियाँ लंबी, छरहरी, अति सुंदर, एक चश्मी यानी साइड फेस से दिखाई गई हैं। मेन चीज़ क्या है इनकी कि ये साइड फेस से दिखाई गई हैं। आप देख सकते हैं एक, एक तरफ का फेस ज़्यादा इनका दिख रहा है बनी ठनी शैली के अंदर, ठीक है। तो एक साइड फेस है इनका, और उन्नत ललाट, लंबी नासिका, मधुर मुस्कान, कानों तक खिंची हुई लंबी आंखें, और ऐसी आंखों को खजन नयन कहते हैं। क्या कहते हैं? खजन नयन। पतले अधर, लंबी बाहों, आधी बाह का जो है इन्होंने ब्लाउज पहना हुआ है। ये रहा, हम देख सकते हैं इनका जो ब्लाउज है आधी बाह का है, ठीक है। आगे है गाइस आप लोगों का कि चोली के साथ दिखाई गई है आधी बाहें, और झीलों, पहाड़ों, प्राकृतिक सौंदर्य, केले के पेड़, पशु पक्षी, संगमरमर के सुंदर भवन, लंबी नाव, फव्वारों, जलाशयों का अंकन किया गया है। निहाल चंद्र जो चित्रकार है उन्होंने बड़ी ठड़ी के इस लघु चित्र में उसे बहुत सुंदर तरीके से प्रस्तुत किया है और किशनगढ़ में बड़ी ठड़ी के इस अप्रतिम सौंदर्य को राधा का प्रतीक मानकर राधा कृष्ण के चित्रों की रचना हुई और इनके बाएं हाथ में डंठल लगी कमल की दो कलियां हैं और दाएं हाथ की दो उंगलियों से वो अपनी चुन्नी यानी ओढ़नी को थामे हुए घूंघट कर रही हैं। ये रहा देखिए, इनके दाहिने हाथ से इन्होंने घूंघट को पकड़ रखा है और बाएं हाथ के में ये कमल की दो डंठल की कलियां हैं। इस तरीके से बड़ी ठड़ी शैली दिखाई गई है। चलिएगा, इस पूरा चैप्टर मैंने आपके सामने खोल के रख दिया है। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। टेलीग्राम चैनल पर इसका pdf मिल जाएगा। साथ ही आपको जो you know हमारे जो TMA और Practical है उन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और Painting के जो Practical है, Painting का पेपर कैसा आएगा आ, आता है वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इंग्लिश के लिए गाइस आप मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको इंग्लिश का syllabus पढ़ना है 12th NIOS का। सो इंग्लिश के लिए आप मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका नाम है LEARN ENGLISH BY TABASSUM। तो यहाँ पर आपका इंग्लिश का syllabus चल रहा है जिस पर मैं आपको पढ़ाती हूँ, तो एक बार देख लेना ताकि आपका इंग्लिश का syllabus भी अच्छे तरीके से हो जाए कंप्लीट। बाकी TMA और Practical के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। साथ ही आपको चैप्टर नंबर 1 से लेकर 7 तक भी इसी तरीके से लेक्चर्स मिलेंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक बार ज़रूर चेक कर लिया करो। वीडियो कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करके बताना। चैनल पर पहली बार आए हो तो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए और सारी चीज़ों के लिए आप सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहे। साथ ही आपका syllabus भी कंप्लीट होता रहे। बाकी अदर सब्जेक्ट्स का तैयारी भी आप हमारे चैनल से कर सकते हैं। प्लीज़ कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा। So see you in the next video. Till then keep study in Pi Study. Thank you so much and good bye.